ओके सो गाइस कैसे हो आई होप आप सब बढ़िया ही होगी वेलकम बैक टू अनदर वीडियो सो कुछ दिनों पहले मेरे एक वीडियो के नीचे कमेंट आया था उन्होंने कहा कि हाउ टू टू टर्न आवर वाइट एर टू ब्लैक एर हम अपने सफेद बालों को काला कैसे करे कि सफेद बाल कम एज में होना एक बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉबलम है एज के साथ तो यह होता ही है खैर बट कम एज में होना यह बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉबलम है कि इसके वज़े से आप बाहर नहीं जा सकते ज्यादा आपके अपने फ्रेंड्स के सामने क बहुत सारे लोग यह कॉश्चन्स भी करते कि आपके इतने बड़ी जावानी में हैर सफेद हुए तो हुए कैसे इसकी वज़े से आप डाइव बहुत ज्यादा करवाने लग जाते हो और आपके हैर फिर और ज्यादा वाइट होने शुरू हो जाते हो आज का वीडियो हमारा इंस्टाग्राम पर DM भी कर सकते हो वहाँ पर मैं परसनली सबसे ब्रीफ में बात करता हूँ उनकी कुछ प्रॉब्लम्स जानता हूँ उन्हें कुछ सॉलूशन्स बताता हूँ और आपकी प्रॉब्लम पर वीडियो जरूर बनाता हो और वहाँ पर मैं कुछ ऐसी जादा बेनिफिशल हो सकते हैं जरूर चेक आउट कर लें सबसे पहले बात करने में काफी ज्यादा हेलफुल होता है हमारे धीरे करके हमारे सारे हेर वाइट होना शूरू हो जाते हैं यह बहुत ही ज्यादा बड़ा रेजन होता है गर्जीजिया आपके घर में आपके बड़े किसी को भी अगर white hair की problem रही है तो हो सकता है कि वो आपको भी हो जाए बट इसका मतलब ये बिलकुल भी नहीं है कि आपके hair ज़रूरी है white ही होंगे आपके hair black बिलकुल भी नहीं हो सकते आपके hairs black हो सकते हैं जो कि मैं आगे की वीडियो में आपको बताऊंगा जो next चीज होती है वो होती है हमारे hair styling products भी काफ़ी जादा helpful होते हमारे hairs को white करने में and then जो next और last चीज होती है वो होती है हमारी age जब हमारी age बहुत जादा बढ़ने लगती है हम बुढ़े होने लगते हैं तो हमारे hairs white होना शुरू हो जाते है यह एक बहुत ही बढ़ा reason है but problem तब खड़ी होती है जब आपकी कम age में hairs white होना शुरू हो जाते है अब बात कर लेते हमारे solutions की solution simply वही होंगे जो मैंने आपको problem बता है उन्हीं को आपको ठीक करने है but ठीक कैसे करने है तो सबसे पहले आपको अपने B12 की कमी को खत्म करने है B12 की कमी आप कैसे खत्म कर सकते हो आप अपनी diet में B12 जरूर से consume करें अब B12 किसमे होता है एग मीट चिकन मिल्क इंसम में हमारा B12 होता है और भी बहुत सारे foods जिनमें B12 होता है यह plant food में बहुत ही ज़्यादा कम होता है मैं यहाँ पर आपको कुछ foods बता देता हूँ आपको यह सब आप ले सकते हो अपने B12 की कमी को खत्म करने के लिए या आगर आपको और भी ज्यादा foods जाने जो कि आपके पास अवेलेबल हो आप गूगल पर सिंपली सेर्च कर सकते हो आपके बहुत ही सारे आपको मिक्सर में डाल देना उसे गुमाना उसका जूस बनाना उसे किसी भी आप जार में बर ले लिए किसी भी चीज में बर ले थोड़ा थोड़ा करके बनाया इतना इतना जो कि आपके काफी जादा दिन चल जाए उससे आपको ओईलिंग करने है तैंज से फिफ्टीन मिनट आपको रेगुलर ओईलिंग करने है अपने हेर्स पर और मिनिमम आपको उसे एक और के लिए छोड बहुत ज्यादा हेलफुल होता है हमारे वाइट और को ब्लैक करने के लिए भी ट्राइब कर सकते यह आपको बहुत ही ज्यादा है यह चीज मैं आपसे कहना चाहूंगा कि यह बिल्कुल दस या पंदरा दिन के लिए बिल्कुल भी नहीं है कि आप 10 या 15 दिन में आपके ब ब्लैक भी होंगे तो आपको यह काफी लंबे टाइम तक करना पड़ेगा अगर आप वीक में पूरे वीक आप उयलिंग नहीं कर सकते हो तो कोई प्रोब्लम वाली बात बिल्कुल भी नहीं है आप चार दिन भी ओयलिंग करोगे तब भी चलेगा आपके हैर दिरे-दिरे ब्लैक होना शुरू हो जाएंगे दें जो एक और चीज़ है वो है आपके प्रोड्ट्स आपको अपने प्रोड़क्स है प्रोड्स बिल्कुल भी छोड़ देने खास करके आपको शैंपू कर देना जो कि मैं हमेसा बोलता हूँ और शैंपू का यूज मैं कम क्यों बोलता ह जो एक और चीज वो लोगे आप बहुती जाद है अपनी डाइट को भी काफी जादा पच्छा कर ले ताकि आपके हेर दीरे दीरे ब्लैक होना शुरू हो जाए कि इंडिया काफी जादा काफी जादा करने बाइटीडा है इंडिया में काफी ज़्यादा कम उमर के बच्चों की भी हेर स्ट्रेस की वज़े से वाइट होना शुरू हो जाते हैं तो यह दिख लो यह बहुत ही बड़ी बात जहां पर बात आती है इंडिया के आपको इस्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना है आप बिल्कुल चिल मार रखना आपको stress बिल्कुल भी नहीं लेना है आपको एक अच्छी sleep लेनी है और आपकी hairs देरे-देरे black होना शुरू हो जाएंगे सो बस इतना है था आज की वीडियो में I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो subscribe कर गए जाना मिलते है next वीडियो में